खेलो इंडिया युनिवस्टी गेम्स के तहत गुरपपुर के रामगर्टाल में खेलो इंडिया रोहिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया जिसमें खेलाडियों के द्वारा खेल का बहतेरीन प्रदर्शन देखने को मिला प्रतियोगिता में 24 विश्ववित्यालियों के 471 खेलाडियों ने प्रत भाग लिया इस प्रतियोगिता में एक से एक खेलाडी उभर कर सामनी आए रोइंग प्रतियोगिता के 2000 मेटर की स्पर्दा में अलग-अलग विश्व विद्याले के युवा खेलाडियों ने जीत का पर्चम लहरा कर लोगों का ध्यान अपनी और आकाशित किया हम यूपी से एकलोते हैं जो यूपी को रिप्रेजेंट कर रहा है हम क्वालिफाई करके आए खेलो इंडिया में यह भी हमारे लिए बहुत प्राउड की बात है और हम इसमें थैंक्यू कहना चाहेंगे अपने इंविश्टी को अपने कॉलेज को ठाकवर नायन सिंग डिग् में हो वो अपने इंट्रेस्ट लेता है अभी तक यह सेक्टर आप देखेंगे यूपी में हो रहा है यूपी की एकलोती टीम है और हम सब भी इंस्पायरड हुए क्योंकि हमें इसकी आप जोटी मिली गौवर्मेंट की तरफ से और मैं यही सजीशन दूंगा और रिक्वे इस प्रतियोगिता में पंजाब के विश्वध्यालियों ने सरवाधिक पदक अपने नाम किये खिलाडियों ने मोदी योगी सरकार, स्पोर्ट्स अथौरिटी ओफ इंडिया और स्थानिय प्राशासन की तरफ से किये गए इंतजामों की दिल खोल कर तारीफ की जोगी साब का तन्यावाद करता हूँ, जुनों ने खिलो इंडिया प्रयोगता रोहिंग की पहली बार स्टार्ट करवाई है वो भी गुर्खपुर में जहां कभी रोहिंग का नाम नहीं था और आज गुर्खपुर को यहां यूपी का इंडिया का बच्चा बच्चा जानने लगा है सिरफ एक खेलो इंडिया की वाज़ा से हर कोने से बच्चे यहां आए हैं हमारी यो रोहिंग पर युगता है पहले दो यार मीटर की हुई है दो यार मीटर में यो यूनिवस्टी साही थी जिसमें पंजाब यूनिवस्टी चंडिगड के मैडल आए हैं पंजाबी यूनिवस्टी पडेयाला के मैडल आए हैं लवली यूनिवस्टी के आए हैं उसके बाद गुर्णानक यूनिवस्टी के मैडल आए हैं तो इसी तरह केरला युनिवेस्टी के भी मैडल आए तो सभी युनिवेस्टी ने अपने अपने इवेंट्स में अच्छे मैडल प्राप्त किया है। प्राश्ट्रियो और उलम्पिक प्रतियोगिता हैं शामिल होती है।